हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम 5 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो इसकी pdf आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, वर्ल्ड इंडिया स्कूल रैंकिंग 2020-21 में उत्तर प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ स्कूल कौन रहा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, CMS Gomti Nagar, Lucknow. अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वाराणसी में आयोजित मास्टर नेशनल गेम्स में दौड़ की तीन प्रतियोगिताओं में गोल्ड मेडल किसने जीते? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Ranjana Khangar ने। और दोस्तों, ये जो रंजना खंगार हैं ये उत्तर प्रदेश के हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों, उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट टेन मंथ की अगर आपको pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप इस pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके अलावा अगर आपको नवंबर महीने की उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की pdf डाउनलोड करनी है तो उसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहां से आप ये दोनों pdf डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों, pdf डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है या फिर आप pdf डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ की नई डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर निम्न में से किसे बनाया गया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Gita Gopinath को। अगला क्वेश्चन है, भारत जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल हुआ है। भारत के अलावा जी ट्वेंटी ट्रोइका में शामिल अन्य दो देश कौन से हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, इंडोनेशिया और इटली। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट समिति ने किसे भारत पर्यटन विकास निगम का नया चेयरमैन नियुक्त किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Sambit Patra को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने पारिस्थितिक नुकसान की भरपाई के लिए पूरे देश में अब तक कितने करोड़ से अधिक पौधे लगाए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, दो दशमलव दो तीन करोड़ से अधिक पौधे। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस यानी international day of persons with disabilities निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 3 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, असम राज्य सरकार ने राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव निम्न में से किसे प्रदान करने की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A, Ratan Tata को।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में नई दिल्ली में पांचवें अंतर्राष्ट्रीय अंबेडकर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, 7 दिसंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोरखपुर में कितने करोड़ से अधिक की परियोजनाओं की सौगात देंगे? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 9600 करोड़ से अधिक की परियोजनाओं को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगामी 7 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का दौरा करेंगे और वहां 9600 करोड़ रुपए से अधिक की लागत वाली विभिन्न परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री पूरी तरह से क्रियान्वित किए जा चुके गोरखपुर स्थित एम्स परिसर का भी उद्घाटन करेंगे। इसे 1000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2016 में जुलाई में इसकी आधारशिला रखी थी। प्रधानमंत्री मोदी जिन परियोजनाओं को राष्ट्र के नाम समर्पित करेंगे उनमें गोरखपुर खाद कारखाना भी शामिल है, जिसकी आधारशिला उन्होंने खुद जुलाई 2016 में रखी थी। पिछले 30 सालों से बंद पड़े इस कारखाने को 8600 करोड़ रुपए की राशि से पुनर्जीवित किया गया है। तो दोस्तों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि आगामी 7 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोरखपुर का दौरा करेंगे और वहां पर कितने करोड़ से अधिक की परियोजनाओं को राष्ट्र को समर्पित करेंगे, तो आपको ध्यान रखना है 9600 करोड़ रुपए से अधिक लागत वाली परियोजनाओं को वो समर्पित करेंगे। अब दोस्तों इन परियोजनाओं में अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोरखपुर में एम्स का भी उद्घाटन करेंगे और ये जो एम्स है ये 1000 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है और इसकी आधारशिला जुलाई 2016 में प्रधानमंत्री ने रखी थी। और इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री गोरखपुर खाद कारखाना का भी उद्घाटन करेंगे और ये जो खाद कारखाना है ये पिछले 30 सालों से बंद पड़ा था और 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस खाद कारखाना की आधारशिला रखी थी, यानी इसे पुनर्जीवित किया गया था 2016 में, जो कि 30 सालों से बंद पड़ा था। अब दोस्तों यहां पर आपको एक क्वेश्चन अच्छे से ध्यान रखना है कि जो गोरखपुर का एम्स है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे, तो इस एम्स परिसर में दुनिया का सबसे ऊंचा प्रीलिंग टावर स्थापित किया गया है और इसकी ऊंचाई कितनी होगी, तो एक सौ उनचास, एक सौ उनचास दशमलव दो मीटर इस प्रीलिंग टावर की ऊंचाई है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखना, दुनिया का सबसे ऊंचा प्रीलिंग टावर है। अगला क्वेश्चन है, 23 दिसंबर को वाराणसी के रोपवे और मंडलीय कार्यालय परियोजना का लोकार्पण कौन करेंगे? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। काशी विश्वनाथ धाम के लोकार्पण के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 23 दिसंबर को दूसरे वाराणसी दौरे पर रोपवे और मंडलीय कार्यालय परियोजना की सौगात देंगे। 4000 करोड़ रुपए की यह परियोजना पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत पूरी होनी है। गोदौलिया से कैंट के बीच रथ यात्रा व साजन तिराहा होते हुए रोपवे परियोजना 3.65 किलोमीटर लंबी होगी। ये जो रोपवे परियोजना है इसमें 220 केबल कार और प्रत्येक पर 10 व्यक्तियों की बैठने की क्षमता होगी। और यहाँ पर जो है ये जो कारें हैं वो 90 से 120 सेकेंड के अंतराल पर चलेंगी। इसमें 5 स्टेशन प्रस्तावित हैं और 11 मीटर की ऊंचाई पर ये स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। मंडलीय कार्यालय परियोजना 250 करोड़ रुपए की लागत से बनेगी। तो दोस्तों आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि 23 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसी का दौरा करेंगे और वहां पर वो रोपवे परियोजना और मंडलीय कार्यालय परियोजना की सौगात देंगे। अब दोस्तों ये जो मंडलीय कार्यालय परियोजना है ये क्या है, तो 250 करोड़ रुपए की ये जो परियोजना है इसमें भूतल सहित 19 मंजिला दो भवन बनने हैं। इसमें से एक भवन पूरी तरह से सरकारी कार्यालय के लिए होगा और जो दूसरा भवन है वो कॉमर्शियल उपयोग के लिए होगा। और ये जो परियोजना है यानी मंडलीय कार्यालय परियोजना, इसे जो है पूरा करने का लक्ष्य 18 महीनों में रखा गया है। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाता है कि वाराणसी की रोपवे परियोजना का लोकार्पण किसने किया, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय सहायता प्रदान करके महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए किस बैंक ने उषा इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, एसबीआई ने। एसबीआई ने वित्तीय सहायता प्रदान करके महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के लिए उषा इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। समझौता ज्ञापन के अनुसार उत्तराखंड, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली और एनसीआर हरियाणा में बैंक की शाखाएं सिलाई मशीन खरीदने के लिए उषा सिलाई स्कूल में महिला उद्यमियों को वित्त पोषण करेंगे। संयुक्त देयता समूह मॉडल के तहत वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इस संबंध को नवचेतना नाम दिया है। तो ये नाम आपको अच्छे से ध्यान रखना है। तो दोस्तों जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है इसने महिला उद्यमियों को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए उषा इंटरनेशनल लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। और इस समझौता ज्ञापन के अनुसार जो है उत्तराखंड, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, दिल्ली और एनसीआर हरियाणा में बैंक की शाखाएं सिलाई मशीन खरीदने के लिए उषा सिलाई स्कूल में महिला उद्यमियों को वित्त पोषण करेंगी। और दोस्तों ये जो उषा इंटरनेशनल लिमिटेड है ये पहले से ही देश भर में उषा सिलाई स्कूलों के माध्यम से महिलाओं को आवश्यक प्रशिक्षण प्रदान कर रहा है।
अब दोस्तों यहाँ पर अगर एसबीआई की बात की जाए तो एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? तो ध्यान रखना है 1 जुलाई। कब हुई थी? 1 जुलाई 1955 को एसबीआई की स्थापना हुई थी। और एसबीआई के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो दिनेश कुमार खारा। और एसबीआई का मुख्यालय कहाँ पर है? तो मुंबई में एसबीआई का मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन है, 5 दिसंबर 2021 को किस चक्रवात के ओडिशा और आंध्र प्रदेश के तटों के कुछ हिस्सों से टकराने की संभावना है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, जवाद चक्रवात के। चक्रवात जवाद की 5 दिसंबर 2021 को ओडिशा और आंध्र प्रदेश के तटों के कुछ हिस्सों से टकराने की संभावना है। ये जो जवाद चक्रवात है ये बंगाल की खाड़ी में बन रहा है। सऊदी अरब के सुझाव पर इस तूफान का नाम जो है जवाद रखा गया है। और जवाद जो है ये शब्द एक अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है उदार। तो आपको ध्यान रखना है कि 5 दिसंबर 2021 को ओडिशा और आंध्र प्रदेश के तटों के कुछ हिस्सों से इस चक्रवात के टकराने की संभावना है। अब दोस्तों इस चक्रवात से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि जो चक्रवात जवाद है इसका जवाद नाम जो है ये किसके सुझाव पर रखा गया? तो सऊदी अरब के सुझाव पर इसका नाम रखा गया। और ये जो जवाद शब्द है ये अरबी भाषा का शब्द है। अगला क्वेश्चन है, आपदाओं को रोकने के लिए दिसंबर 2021 में संसद द्वारा कौन सा विधेयक पारित किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, बांध सुरक्षा विधेयक 2019। संसद ने बांध सुरक्षा विधेयक 2019 को राज्यसभा से 2 दिसंबर 2021 को मंजूरी के साथ पारित किया है। सदन ने विधेयक में सरकार द्वारा पेश किए गए संशोधनों को भी मंजूरी दे दी। विधेयक बांध की विफलता से संबंधित आपदाओं की रोकथाम के लिए निर्दिष्ट बांध की निगरानी, निरीक्षण, संचालन और रखरखाव और उनके सुरक्षित क्रियाकलाप को सुनिश्चित करने के लिए एक संस्थागत तंत्र प्रदान करता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि संसद ने राज्यसभा से 2 दिसंबर 2021 को बांध सुरक्षा विधेयक 2019 को मंजूरी के साथ पारित किया है। और ये जो बांध सुरक्षा विधेयक होगा ये बांध की निगरानी, निरीक्षण, संचालन और रखरखाव और उनके सुरक्षित क्रियाकलाप को सुनिश्चित करने के लिए एक तंत्र प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिसंबर 2021 में व्यक्तियों, संस्थानों, संगठनों, राज्य और जिले आदि पर वार्षिक राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए। किस राज्य को दिव्यांग व्यक्तियों के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में मान्यता दी है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण की दिशा में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों और कार्यों के लिए व्यक्तियों, संस्थानों, संगठनों, राज्य और जिले आदि को वार्षिक राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किए। पुरस्कार 3 दिसंबर 2021 को प्रदान किए गए। तमिलनाडु को ध्यान रखना है, तमिलनाडु राज्य को दिव्यांगजनों के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने में सर्वश्रेष्ठ राज्य के रूप में मान्यता दी गई है। अब दोस्तों यहां पर तमिलनाडु की बात है तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल है चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन और तमिलनाडु के गवर्नर हैं आर एन रवि। और तमिलनाडु में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है तो ध्यान रखना है उनतालीस यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और अट्ठारह यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। अगला क्वेश्चन है, चौरानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन दिसंबर 2021 में किस शहर में शुरू हुआ? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, नासिक में। चौरानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन 3 दिसंबर 2021 को नासिक महाराष्ट्र में शुरू हुआ। इसका उद्घाटन वरिष्ठ लेखक विश्वास पाटिल ने सम्मेलन के पहले वैज्ञानिक अध्यक्ष डॉक्टर जयंत नार्लीकर की उपस्थिति में किया। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि चौरानवेवां अखिल भारतीय मराठी साहित्य सम्मेलन ये कब शुरू हुआ तो 3 दिसंबर 2021 को। इसका उद्घाटन किसने किया तो वरिष्ठ लेखक विश्वास पाटिल ने इसका उद्घाटन किया। और इसका जो आयोजन है वो कहां पर किया जा रहा है तो ध्यान रखना है नासिक महाराष्ट्र में इसका आयोजन किया जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, किस अफ्रीकी देश ने 2030 तक बाल विवाह समाप्त करने का संकल्प लिया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, दक्षिण सूडान ने। दक्षिण सूडान की सरकार ने महाद्वीप में बाल विवाह को समाप्त करने के अफ्रीकी संघ के अभियान के अनुरूप 2030 तक बाल विवाह को समाप्त करने का वादा किया है। दक्षिण सूडान दुनिया के 40 देशों में से एक है जहां बाल विवाह की दर सबसे अधिक है। 2010 में एक सर्वेक्षण किया गया था और उसमें यह पाया गया था कि लगभग 7% लड़कियों की शादी 15 वर्ष से पहले होती है और 40% लड़कियों की शादी जो है वो 18 वर्ष से पहले कर दी जाती है। तो ये 2010 में एक सर्वेक्षण में बताया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि दक्षिण सूडान की सरकार ने 2030 तक बाल विवाह को समाप्त करने का संकल्प लिया है। अब दोस्तों अगर दक्षिण सूडान की बात की जाए तो दक्षिण सूडान की राजधानी क्या है तो आपको ध्यान रखना है कि इसकी कैपिटल क्या है, जुबा। जुबा इसकी कैपिटल है। और दक्षिण सूडान की करेंसी क्या है तो साउथ सूडानीज पाउंड दक्षिण सूडान की करेंसी है। और दक्षिण सूडान के प्रेसिडेंट कौन है तो ध्यान रखना है सल्वा कीर मायार्दित दक्षिण सूडान के प्रेसिडेंट है। कौन है तो नाम ध्यान रखना है सल्वा कीर मायार्दित, ये दक्षिण सूडान के प्रेसिडेंट है। अगला क्वेश्चन है, नागालैंड के हॉर्नबिल महोत्सव का कौन सा संस्करण दिसंबर 2021 में शुरू हुआ? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, बाईसवां। नागालैंड का बाईसवां हॉर्नबिल महोत्सव 1 दिसंबर 2021 को शुरू हुआ। यह महोत्सव एक साल के अंतराल के बाद हो रहा है। यह किसानों के नागा हेरिटेज विलेज में आयोजित किया जा रहा है। यह 10 दिनों तक चलेगा। राज्य पर्यटन और कला और संस्कृति विभाग द्वारा आयोजित हॉर्नबिल महोत्सव एक छत के नीचे विभिन्न सांस्कृतिक प्रदर्शन प्रदर्शित करता है। यह महोत्सव पहली बार वर्ष 2000 में आयोजित किया गया था। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि नागालैंड में बाईसवां हॉर्नबिल महोत्सव 1 दिसंबर को शुरू हुआ। अब इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जो हॉर्नबिल महोत्सव है ये किस राज्य से संबंधित है, तो आपको ध्यान रखना है ये नागालैंड से संबंधित है। अब दोस्तों यहाँ पर नागालैंड की बात है तो ये है मैप में नागालैंड। नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा। नागालैंड के चीफ मिनिस्टर हैं नेफ्यू रियो और नागालैंड के गवर्नर हैं जगदीश मुखी। वैसे दोस्तों अगर देखा जाए जो जगदीश मुखी हैं ये असम के राज्यपाल हैं, लेकिन इन्हें जो है वर्तमान में नागालैंड का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। तो वर्तमान में अगर देखा जाए कि नागालैंड के राज्यपाल कौन है तो जगदीश मुखी। अब दोस्तों नागालैंड में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है तो ध्यान रखना है एक यहाँ पर लोकसभा सीट की संख्या है और एक यहाँ पर राज्यसभा सीट की संख्या है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य ने राज्य भर में समाचार पत्रों के फेरी वालों के लिए एक सामाजिक सुरक्षा योजना की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Odisha. Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने 1 दिसंबर 2021 को राज्य भर के समाचार पत्रों के फेरी वालों के लिए एक सामाजिक सुरक्षा योजना की घोषणा की है। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग उन्हें पहचान पत्र प्रदान करेगा। अब दोस्तों इस योजना में क्या होगा तो इस योजना के तहत अगर फेरी वालों की मृत्यु होती है दुर्घटना के तहत तो उनके परिजनों को 2 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी और अगर प्राकृतिक मृत्यु होती है तो उस स्थिति में 1 लाख रुपए की सहायता उनके परिजनों को दी जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है कि ओडिशा सरकार ने जो है सामाजिक सुरक्षा योजना ये शुरू की है समाचार पत्रों के फेरी वालों के लिए। अब यहाँ पर ओडिशा की बात है तो ये है मैप में ओडिशा। ओडिशा के कैपिटल है भुवनेश्वर। ओडिशा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक और ओडिशा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। और ओडिशा में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है तो आपको ध्यान रखना है 21 यहाँ पर लोकसभा सीटों की संख्या है और 10 यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। तो दोस्तों ये थे 5 दिसंबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था।
तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एशिया के सबसे बड़े एथेनॉल प्लांट का शिलान्यास कहाँ किया? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर सी था, गोंडा। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उस क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, यूपी में फ्री लैपटॉप और टैबलेट वितरण करने के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया गया? ऑप्शन नंबर ए है सक्षम पोर्टल, बी है डीजी शक्ति, सी है डीजी टैब और डी है शक्ति पोर्टल। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो, क्योंकि जब भी आप क्वेश्चन का आंसर लेकर के देंगे तो वो क्वेश्चन आपको हमेशा के लिए अच्छे से याद हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.